नमस्कार दोस्तों, मैं Rachna Roy Matrubharti में आप लोगों का स्वागत करती हूँ। आज मैं आप लोगों को एक सामाजिक कहानी लेकर आ गई हूँ फिर से। जी हाँ, ये कहानी है पापा की अनकही, जिसे एस भाग्यम शर्मा जी ने लिखा है। तो चलिए शुरू करते हैं। कहानी नाम से ही आप लोग समझ गए होंगे कि पापा की अनकही ये एक सामाजिक कहानी है, जिसमें कि अपने अंतर्मन और अपनी भावनाओं का किस तरह से हम अपने जीवन में उसको सम्मिलित कर सकते हैं। पापा की अनकही मतलब आप लोग समझ ही रहे होंगे नाम से। पापा की अनकही कुछ ऐसी बातें जो अनकही रह गई है, तो उसी पर आधारित है ये कहानी। ये तमिल कहानी पर आधारित है। तो I hope आप लोगों को बहुत ही अच्छा लगेगा, जिसे पढ़ने के लिए आप लोगों को Matrubharti में जाना पड़ेगा। और आप लोगों को पता है मैं कहानी पूरा नहीं बताऊंगी, संक्षेप कहानी, कहानी का सिर्फ सारांश ही बता रही हूँ। पापा की अनकही, इसमें माँ, पापा, बच्चे, बेटी, इसका पूरा मिला जुला कहानी है और ये सामाजिक कहानी पर आधारित है। और इसमें बहुत सारी छोटे-छोटे बड़े बहुत सारी चीज़ों को बहुत अच्छे तरीके से समझाया गया है, जिससे हमारे, आ, समाज में कुछ अच्छे बुरे, सही गलत, प्यार भावना से जुड़ी विश्वास की कहानी है। और ये बहुत ही अच्छा कहानी है, आप लोग को बहुत पसंद आएगा I hope. आ, पापा की अनकही, इसमें पूरा परिवार से लेकर क्या-क्या होता है, कैसे क्या तालमेल बैठता है, पापा की कुछ बातें जो अनकही रह जाती है, जो अपनी बेटी तक या अपने बेटे तक नहीं पहुंच पाती है, तो उसी पर ये आधारित कहानी है पापा की अनकही। तो आप लोग ज़रूर पढ़िएगा Matrubharti में, आप लोगों को बहुत अच्छा लगेगा कहानी। तो बस इसी तरह से पूरे कहानी का इसमें तालमेल है, छोटे बड़े अच्छे बुरे सारे चीज़ इसमें बताया गया है पापा की अनकही में। तो सामाजिक रूप से ये सामाजिक कहानी है। चलिए ठीक है, thank you दोस्तों, नमस्ते।